जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope so कि आप लोग फिट एंड फाइन होंगे। जैसा कि JSSC PGT का जो है रिस्पांस आंसर की रिलीज़ कर दी गई है, आई होप सो कि आप लोगों ने तमाम कैंडिडेट जो पीजीटी एग्जाम में अपीयर हुए थे वो तमाम शिक्षकगण जो है अपने रिस्पांस आंसर की को अच्छे से प्रॉपर वे में मैच कराए होंगे और उनके मन में एक डाउट आ रहा होगा कि क्या वाकई में मेरा रिजल्ट बन सकता है कि नहीं, मेरे मार्क्स तो इतने आ रहे हैं, मेरे नंबर ऑफ क्वेश्चंस इतने करेक्ट हो रहे हैं, तो क्या मेरा सिलेक्शन हो पाएगा। तो इस वीडियो में चर्चा रहेगी। मैंने यहाँ पे जो है आफ्टर रिस्पॉन्स आंसर की यहाँ पे जो कटअप मैंने यहाँ पे रखा है, फाइनल कटअप आपकी क्या रहने वाली पीजीटी एग्जाम का, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और मैथ्स का, तो इस वीडियो में चर्चा रहेगी। मैंने ये जो कटअप रखा है, मैंने जो है अपने दोस्त फ्रेंड सर्कल में और बहुत सारे ऐसे कांटेक्ट मैंने यहाँ पे साधा, जिसमें से मुझे पता चला कि आपकी उसको उनके बेसिस पर मैंने यहाँ पे कटअप मार्क्स रखा है। तो अगर आपके इतने मार्क्स अगर आ रहे हैं, इतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं, तो आपको इस बार पीजीटी टीचर बनने से कोई नहीं रोक सकता है। तो इतने मार्क्स अगर आएंगे, इतने क्वेश्चंस करेक्ट होंगे, तो आपका सिलेक्शन इस बार हो जानी है। इसके बाद जो है आपका फाइनल जो है रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, आपका जिसको बोलते हैं कट ऑफ मार्क्स जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद आपका डीवी आना है। तो डीवी में क्या-क्या ज़रूरत, ज़रूरतमंद डॉक्यूमेंट्स क्या होने चाहिए, उसके भी, उसको भी बात करेंगे वीडियो में। तो पूरे वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए होंगे दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह की अपडेट आप तक पहुंच सके। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिजिक्स की अगर बात करें तो आफ्टर जो है रिस्पॉन्स की के बाद जो है यहाँ पे आपका कटअप कुछ इस प्रकार रहने जा रही है। जनरल में अगर आप हैं और आपका नंबर ऑफ क्वेश्चंस 110 टू 115 अगर कर, के बीच करेक्ट हो रहे हैं तो आपका फाइनल यहाँ पे रिजल्ट बन जाएगा। बी सी वन से आप बिलोंग करते हैं और आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस 105 टू 112 के बीच अगर करेक्ट हो रहे हैं तो इस बार आपका फाइनल कटअप इतने में क्लियर हो जाएगा। वहीं अगर बी सी टू की बात करें तो 105 टू 110 क्वेश्चंस रहने वाली है। एस टी की अगर बात करें तो 85 क्वेश्चंस टू 92 क्वेश्चंस के बीच अगर आपके क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं तो इस बार आपका जो है यहाँ पे फाइनल आपका जो है रिजल्ट बन जाएगा। वहीं एससी की अगर बात करें तो अगर एससी से बिलोंग करते हैं आप और आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है 75 टू 82 क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं, इस बीच अगर करेक्ट हो रहे हैं तो आपका यहाँ पे सिक्योर हो जाएगा इस बार सिलेक्शन। वहीं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की अगर बात करें तो अगर आपका 102 से लेकर 180 क्वेश्चंस के बीच अगर क्वेश्चंस आपके करेक्ट हो रहे हैं तो इस बार आपका सिलेक्शन हो जानी है।
अगर मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में आपका कुछ इस प्रकार रहने वाला है। आपका जनरल कैटेगरी का जो है यहाँ पे जनरल कैटेगरी से अगर बिलोंग करते हैं और आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर 120 से लेकर 125 के बीच अगर आपके करेक्ट हो रहे हैं तो इस बार आपका सिलेक्शन हो जानी है। वहीं अगर बी सी वन से आप बिलोंग करते हैं और आपका जो है 112 से लेकर 180 क्वेश्चंस के बीच अगर क्वेश्चन आपके करेक्ट हो रहे हैं तो इस बार आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जानी है। वहीं बी सी टू की अगर बात कर लें तो 115 क्वेश्चन से लेकर 120 क्वेश्चन के बीच अगर आपको क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं तो आपका फाइनल रिजल्ट यहाँ पे बन जाएगा। वहीं एस टी की अगर बात कर लें तो 95 टू 102 क्वेश्चंस के बीच अगर क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं तो आपका यहाँ पे रिजल्ट बन जाएगा आपका। वहीं एस टी के एस सी की अगर बात कर लें तो 80 क्वेश्चंस टू 85 क्वेश्चंस हैं तो आप सिक्योर हैं, आपका यहाँ पे कट ऑफ क्लियर हो जाएगी। वहीं ई डब्ल्यू एस की अगर बात कर लें तो 108 टू 115 क्वेश्चंस के बीच अगर क्वेश्चंस आपके करेक्ट हो रहे हैं तो इस बार आपका यहाँ पे result mathematics as a PG teacher आपका यहाँ पे हो जानी है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपका जो है, वहीं अगर बायो की बात करें तो बायो का कुछ इस प्रकार रहने वाला है। जनरल कैटेगरी का जो है 110 टू 115 क्वेश्चंस में हो जाना है। बी सी वन से हैं और 105 टू 110 क्वेश्चंस के बीच आपका अगर करेक्ट हो रहे हैं तो आपका बी यहाँ से सिलेक्शन हो जानी है इस बार। बी सी टू की अगर बात करें तो 108 टू 112 क्वेश्चंस रहने वाली है। वहीं एस टी की अगर बात कर लें तो 75 टू 82 क्वेश्चंस के बीच अगर आपके करेक्ट हो रहे हैं तो बायो से एज अ पीजी टीचर आपका इस बार फाइनल मेरिट बन जाएगा। वहीं एससी की अगर बात कर लें तो 78 टू 85 क्वेश्चंस के बीच आपके अगर क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं तो आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जानी है। वहीं ई डब्ल्यू एस की बात करें तो 98 टू 105 क्वेश्चंस के बीच अगर क्वेश्चन करेक्ट आपके हो रहे हैं तो इस बार एज अ बायो टीचर आपका पीजीटी टीचर आपका यहाँ पे फाइनल मेरिट बन जाएगा। वहीं अगर बात कर लें कि आप अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और केमिस्ट्री में जो कटअप क्या रहने जा रही है, फाइनल कटअप क्या रहेगी, तो 115 टू 120 क्वेश्चंस के बीच अगर क्वेश्चंस आपके करेक्ट हो रहे हैं और आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपका इस बार यहाँ पे फाइनल कटअप क्लियर हो जाएगा। वहीं बी सी वन की बात करें तो 110 टू 105 क्वेश्चंस के बीच आपके क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं तो इस बार आपका फाइनल यहाँ पे कटअप क्लियर हो जानी है। बी सी टू में जो है 110 टू 115 क्वेश्चंस आपके रहने वाली है। वहीं ई डब्ल्यू एस की बात करें तो 110 टू 115 क्वेश्चंस आपका यहाँ पे रहने वाली है। वहीं एस टी की अगर बात करें तो 78 टू 83 क्वेश्चंस आपके अगर करेक्ट हो रहे हैं इसके बीच तो आपके यहाँ पे as a PGT chemistry teacher आपका यहाँ पे selection final cut off clear हो जाएगी। वहीं एससी की अगर बात कर लें तो 77 से लेकर 82 क्वेश्चंस के बीच अगर आपके क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं तो as a chemistry PGT teacher आपका जो है इस बार फाइनल कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। यानी इस नंबर के बीच अगर आपके करेक्ट हो रहे हैं तो आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जानी है। ये आपका फाइनल कटअप की बात कर लिए। अब इसके बाद जो है आपका फाइनल कटअप कब तक आ सकती है, तो इस बार जो है आपका फाइनल कटअप इस मंथ में नहीं तो आपका जो है नेक्स्ट ईयर यानी जनवरी मंथ में आपका फाइनल कटअप यहाँ पे रिलीज़ कर दी जाएगी। उसके बाद आपको डीबी के लिए बुलाया जाएगा। तो डीबी के लिए आप लोग, आपके अगर इतने मार्क्स के अराउंड अगर आ रहे हैं, दो तीन नंबर इधर उधर सोच सकते हैं आप, लेकिन अगर इतने अप्रॉक्स मार्क्स अगर आप आ रहे हैं तो ज़रूर आप डीबी के पेपर्स प्रिपेयर करके रखें, ज़रूरी दस्तावेज जो है प्रिपेयर करके रखें और बहुत जल्द आपका जो है ये वैकेंसी कंप्लीट हो जानी है, बिकॉज़ इलेक्शन है नेक्स्ट ईयर और इसमें ज़्यादा डिले होगी नहीं, आपके जल्द से जल्द नियुक्ति कर दी जाएगी। तो इसी तरह के अपडेट पाने के लिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.